हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों आज की video में मैं आपको बताऊंगा गलती से अगर आपसे कोई armhol bada Cut Jay to उसे कैसे आप छोटा कर सकते हो। फ्रेंड्स आज की video में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा armhol को छोटा करने के। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूं, अगर आपको स्टिचिंग में इंटरेस्ट है, काफ़ी शौक़ रखते हो, तो फ्रेंड्स आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरी डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास एक बिल्कुल प्लेन सूट है और इसकी मैंने कटिंग कर रखी है। अब फ्रेंड्स इसमें हो गई है गलती। गलती क्या हो गई है? एक्चुअली गलती मुझसे नहीं हुई, मैंने आपको एक्सप्लेन करने के लिए ये देखिए इसका जानबूझ के जो armhol थोड़ा बड़ा काटा है। आप देख सकते हो ये जो है बाजू है और बाजू का आपको इन फिटिंग का निशान दिख रहा होगा जो मैंने मार्क कर रखा है, और ये मैंने मार्क कर रखा है ये देखिए सूट की फिटिंग का। अब ये देखिए armhol कितना बड़ा है। जैस, जैसे कि फ्रेंड्स जब हम तीरे की सिलाई लगाते हैं तो आधा इंच तो मार्जिन यहाँ पे चला जाता है, इसलिए इसको मैं यहाँ से फोल्ड कर लेता हूँ। और ये देखिए मेरा armhol कितना बड़ा मैंने काट लिया गलती से। और फ्रेंड्स ये देखिए इतना बड़ा armhol कट चुका है। ये गलती बिगिनर से अक्सर हो जाती है, जब भी कोई नया नया काम सीखता है तो अक्सर ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपसे गलती से कोई ऐसा सूट कट गया है, जैसे देखिए बिल्कुल प्लेन सूट है और armhol कट गया है बड़ा, तो फ्रेंड्स अब इस तरह से जो गलती हो गई तो इस तरह के सूट में तो बहुत आसान है। armhol आपसे मान लो और भी अगर बड़ा कट जाता, मान लो ये कम से कम देखिए लगभग दो इंच एक्स्ट्रा है ये, अगर इस सिलाई से मैं इस सिलाई को मिलाता हूँ तो कम से कम दो इंच एक्स्ट्रा है, यानी दो इंच बड़ा armhol मेरे से कट चुका है। लेकिन फ्रेंड्स अगर प्लेन सूट है तो इसमें तो बहुत आसान तरीके से आप armhol को दोबारा सेट कर सकते हो। करना क्या है, ये देखिए आपको नीचे की तरफ फ्रेंड्स ये देखिए ये जो कट दिख रहा है, इस कट का मतलब ये होता है कि हमने सूट को इस जगह से फोल्ड करना है। लेकिन फ्रेंड्स अब इसमें क्या करना है आपको, आपको नीचे की तरफ तो लगाना होगा जोड़, यानी कि नीचे से इसकी लंबाई हम बढ़ा देंगे जोड़ लगा के आगे पीछे। और ऊपर से क्या करेंगे आप, ये देखिए जितना भी आपका armhol बड़ा कट चुका है तो यहाँ से लगभग इसको इतना एक मार्क कर रहा हूँ छोटा सा मैं, ये देखिए, और इसको मैं यहाँ से कटिंग कर दूंगा। ये देखिए ये मैंने कटिंग कर दी है, यानी कि जो कपड़ा मैंने ऊपर से काटा है आप देख सकते हो, वो कपड़ा हमारा जो नीचे जो हमने फोल्ड करना था उसमें हम इसको जोड़ लगा के इसकी लंबाई में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अब फ्रेंड्स अब देखिए इसका armhol, अब आप देखिए इसका जो armhol इस प्रकार से आधा इंच वही ऊपर सिलाई में चला जाएगा और ये बिल्कुल फिक्स आ रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से बहुत आसान तरीके से अगर आपसे कोई गलती से armhol bada Cut Jay to उसको आप छोटा कर सकते हो। और इसमें जो armhol की जो शेप होती है आपको प्रॉपर उसी तरीके से इसमें शेप दोबारा देनी है। जैसे कि यहाँ से हमने छोटा कर दिया तो यहाँ से इसको बराबर कर लें।
और हल्की सी शेप आपको इधर देनी है ताकि जो पहले वाली शेप थी armhol की वो शेप आपकी प्रॉपर बन जाए। तो फ्रेंड्स इस तरह के सूट में तो बहुत आसान होता है armhol को सेट करना। अब आपको करना कुछ नहीं है, जैसे दो इंच की हमने ऊपर से लंबाई कम करी है वही दो इंच आपको थोड़ा नीचे सरका लेना। जैसे ये जो इसका कट वा हिप वाली जगह है जहाँ पे हम कट लगाते हैं, इसको भी थोड़ा सा नीचे सरकाना होगा आपको। और यानी कि प्रॉपर जो फिटिंग के निशान है आपको दोबारा से लगाने होंगे जो भी आपकी फिटिंग आ रही हो। तो इस तरह से फ्रेंड्स बहुत आसान तरीके से आप बड़े armhol को छोटा कर सकते हो। ये तो बहुत ही आसान तरीका है, लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि आपका सूट प्लेन होना चाहिए, इसमें कोई आगे गला ना बना हुआ। अगर आपका मान लीजिए गला बना हुआ है तो आप इसको छोटा नहीं कर सकते। तो इसलिए आपसे गुजारिश यही रहेगी कि आपको जब भी सूट काटना है तो बहुत ही ध्यानपूर्वक काटें। armhol की गलती बहुत बड़ी गलती होती है और इस तरह की गलती से फ्रेंड्स आपका पूरे सूट का सत्यानाश हो सकता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये तो प्लेन सूट में अगर कट जाता है तो मैं वो मैंने आपको बता दिया है कैसे आप armhol को सेट कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स अगर मान लीजिए, अभी देखिए मैं आपको दूसरा सूट दिखाता हूँ, आपके पास कोई ऐसा सूट हो अब जिसमें ऑलरेडी वर्क है, आप देख सकते हो इसमें वर्क है और इसका भी फ्रेंड्स थोड़ा सा जो armhol है मैंने बड़ा काट रखा है। मैंने दो इंच बड़ा नहीं काटा क्योंकि फ्रेंड्स दो इंच अगर बड़ा मैं काट देता हूँ तो वो सेट हो ही नहीं सकता। मान लीजिए अगर आपसे आधा इंच या फिर पौना इंच के करीब armhol बड़ा कट गया हो, ये देखिए जैसे मैं आपको दिखाता हूँ ना आपके, अब ये जो फिटिंग की सिलाई कहाँ पर आ रही है, लगभग आधा इंच इसका पौना इंच जो है armhol बड़ा है। तो फ्रेंड्स इस तरह के सूट में अगर आधा पौना इंच का कोई डिफरेंस आ रहा हो तो उसको तो आप सही कर सकते हो। आपको करना क्या है, ये देखिए अभी इसकी मैंने फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग नहीं करी है, ये देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको करके। यहाँ से कटिंग करनी होती है armhol की। और अक्सर दोस्तों आपने देखा होगा कि रेडीमेड सूट होते हैं या फिर ब्लाउज़ होते हैं, यहाँ पर एक साइड में इस तरह से एक डार्ट लगती है। तो फ्रेंड्स आपको करना कुछ नहीं है, बस यहाँ पर एक डार्ट लगानी है इस तरह से। उससे क्या होगा कि आपका जो इस जगह से armhol है जो आपका आधा इंच बढ़ा हुआ था, आधा इंच के यहाँ पर डार्ट से लगा दोगे आप इस प्रकार से, तो armhol जो होगा आपका इस जगह फिट आ जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स कभी भी आपको ऐसा नहीं करना जैसे सोच रहे हो कि आप भी armhol बड़ा कट तो कट गया, इसको छोटा ऐसे साइड से सिलाई लगा के हम छोटा कर दें। अगर आप साइड से सिलाई लगाओगे तो फ्रेंड्स आपका जो सूट है वो टाइट हो जाएगा, यहाँ से सिलाई नहीं लगाई जा सकती। और अगर आप सोचते हो कि ऊपर से इसको छोटा कर दें तो वो जो फार्मूला फ्रेंड्स इस तरह के जो वर्क वाले सूट होते हैं आप देख सकते हो, इसमें अगर हम उस फार्मूले को यूज़ करेंगे तो गला बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा। तो अगर आपका आधा इंच के करीब या फिर आधा से पौने इंच के करीब आपका armhol बड़ा कट गया है तो इस जगह पर आप साइड में एक छोटी सी प्लेट लगा के उसको कवर कर सकते हो और बाद में फ्रेंड्स उसमें आप आसानी से बाजू लगा सकते हो। और फ्रेंड्स ये प्लेट्स लगाई कैसे जाती है, इसके लिए आपको लेके चलता हूँ मैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो प्लेट के जो निशान है ये दोनों तरफ मैंने इस प्रकार से लगा लिए हैं। और इस तरह से जब आप इसमें प्लेट के निशान लगा लेते हो तो सिलाई तो लगाना बहुत ही आसान है। और फ्रेंड्स इस तरह से आपका armhol तो साथ में छोटा हो जाएगा और आपकी जो फिटिंग है फिटिंग में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और आपके गले में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ये सिलाई पहले लगा लगा लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ इसका अगला प्रोसीजर क्या है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो सिलाई थी इस सिलाई को मैंने लगा लिया है और सिलाई लगाने के बाद इस प्रकार से इसमें लुक आ जाता है। और रेडीमेड सूटों में अक्सर आपने देखा होगा यहाँ पर प्लेट्स होती हैं और ब्लाउज में तो खैर डलती ही डलती हैं। इससे फ्रेंड्स एक तो armhol आपका छोटा हो जाएगा और आपकी जो फिटिंग होगी फिटिंग में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो कैसे नहीं पड़ेगा ये भी मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने सिर्फ आगे वाले पार्ट में है जो प्लेट्स लगाई हैं, ये देखिए, और इसको मैं गले को इस प्रकार से रख लेता हूँ। अब जो फ़र्क पड़ेगा फ्रेंड्स ये देखिए, जैसे आगे जो मैंने प्लेट्स लगाई हैं तो उससे क्या है कि आगे वाला जो पार्ट है थोड़ा सा छोटा हो गया, ये देखिए साइड से आप देख सकते हो, और पीछे से का जो पार्ट है थोड़ा सा ये आपको साइड से दिख रहा होगा बड़ा हुआ। तो जो थोड़ा सा पार्ट पीछे का बड़ा हुआ आपको नज़र आ रहा है उसको आप आगे वाले के बिल्कुल बराबर कर लें। ये देखिए दोनों तरफ से कटिंग कर लें। और फ्रेंड्स अब मैं आपको ये देखिए बाजू मेरे पास पड़ी है ऑलरेडी, अब बाजू आपको मैं नाप के दिखाता हूँ। और ये देखिए यहाँ पर आपकी आधा इंच पे तो सिलाई आ ही जाएगी, क्योंकि आधा इंच इधर दब जाएगा सिलाई में जब गला बनेगा। और फिटिंग का निशान दोस्तों आपको ये वाला रखना है, ये देखिए इस पिंक वाले पे ध्यान नहीं दें, ये जो आपका है ब्लू कलर से जो मैंने पहले लगाया हुआ था। और इस प्रकार से आप देख सकते हो आधा इंच ऊपर दबाने के बाद ये जो हमारी सिलाई इसके साथ बिल्कुल बराबर आ जाएगी। अगर फिर भी थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फ़र्क आ रहा हो तो फ्रेंड्स आपको टाइट भी करना हो तो इस जगह से थोड़ी सी हल्की सी सिलाई आप दबा सकते हो, लेकिन इधर से टाइट नहीं करो। इधर से अगर आपने टाइट कर दिया तो सूट आपका टाइट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से ये जो बहुत आसान तरीके से आप बढ़े हुए जो armhol होता है अगर गलती से बड़ा कट जाए तो उसको एक छोटी सी प्लेट डाल के सेट कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा बड़ा कट जाए तो फ्रेंड्स इसका फिर कोई इलाज नहीं है। इसका इलाज वही है, अगर सूट आपका प्लेन होना प्लेन होना चाहिए तो इसमें वर्क ना हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो भी तरीका था मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.